नमस्कार साथियों आज के इस ब्लॉक में आपको कानपूर का जेड़ स्क्वाइर भूमाते हैं और वैसे तो बहुत देड़ सारी दुकाने हैं आगे मैं जेड़ स्क्वाइर की बजाए रिलाइंस मॉल बोल गया हूँ उसके लिए छमा प्रार्थियों क्योंकि मुझे लगा यह रिलाइंस वालों का है लेकिन अभी किसका है जेड़ स्क्वाइर इस मॉल का नाम है जो कानपूर में बड़ा फिमस है यहाँ सोला साल बाद मेरा जब कानपूर आना हुआ तो बदला बदला सा कुछ लग रहा था बहुत बदल चुका है और मुझे कहीं से यह नहीं लगता कि यह मुंबई में मैं नहीं खड़ा हूँ यह कानपूर का रिलाइंस मॉल और यहां पर जो है बिल्कुल बच्चों के खेलने के लिए लोगों के खाने पीने के लिए कपड़ा किराना जो कुछ भी आपको चहिए वो सारी चीजें यहां पर साब लब हैं आइस क्रीम है खंडा है गरम है तो बस हां इन मॉल की वजए से हमारे जो मौले के दुकंदार है वो जरूर परेसान हो गए विचारे जो पहले दुकंदारी उनकी उवा करती थी जो उनकी ग्रहकी थी वो सब चौपट हो गई सही पूछो तो और उस तो इन मौल बालों के चक्कर में सब चौपट हो गया व्यापार मौले की दुकानों का हमारे आसपास जो दुकाने हैं जो ब्यापारी पहले जिनके आसे हम लोग खरीदारी करते थे अब ज्यादा तर लोग मौल से खरीदारी करना पसंद करते हैं पसंद इसलिए करते हैं क्योंकि हमारे मौले के भी जो करने लगा आपको मालूम है एक टाइम वो था जब लोग डरा करते थे काच की दुकानों में भी जाने में जिन दुकानों में काच लगा होता था वहाँ पर भी जाने में लोग डरा करते थे लेकिन आज ये बड़े-बड़े भारी भरकम चार-चार-पांच-पांच मंजिन के मौल यहाँ एक गरीब से गरीब आदमी और अमीर से अमीर आदमी आक दो जरूर इनसे थाइदा उआ कि जहने को आते हैं हैं तो इन फूट शूराओ hueee के साथ यहां पर बच्चों की खेलने का बहुत इंतिजाम में बस्ट एप है बहुत तो गेमिंग प्रोग्रामि में बहुत बहुत धेर सारी अभी यह सब new participar यहां पर कैसे इंज्वाइए कर रहे आप यह δेखो को सब है कियु ठीश जुटोड praise कोई गल मार रहे है और खाने पीने की जो वस्तोओं हो भी डिस किसे नहीं कि बहुत महेंगी हैं यहां पर पचीश रुपए की शॉफटी खाना चाहो कौफी चाय के भी रेट एक दम रिजनेबिल और इतना इसलिए इनको रखना पड़ता है यहां के जो शॉप कीपर है दुकंदार है उसका कारण है कि यहां का मेरे ख्याल में भाड़ा य चोटे बच्चे हैं लिप से जा सकते हैं इसके वाला बाद ऐसी लेटर है और सबसे बड़ी चीज है कि अभी तक तो मैं कपड़े के कपड़े में खाने में कपड़े की बस्तूए या इलक्ट्रोनिक्स बस्तूए उसमें डिस्काउंट सुनते आये थे लेकिन कानपूर मे एक नई बात देखने को यह मिली अब मुंबई में अपने है की नहीं है वैसे मुंबई में मैंने यह चीज नहीं देखी है और हो सकता हो घ्यान ना गया हो मेरा कभी लेकिन यहां देखने को मिला कि खाने में भी जो है 50% का डिसकाउंट है पता यह इसकाउंट अब मिलने अच्छी बात है अभी खाने में भी यह इसकाउंट मिलता है जो सामान खरीत पर उसमें भी स्काउंट मिलता है तो अच्छी चीज है और जुक्ति यह विलॉग तो मुझे बनाना वनाना नहीं आता है अब चुकि 13 दिल की धर्मियात्रा पे निकले हैं तो आज यहां पर आ जाने का आउसर मिला, तो मैंने का चलो, चलते हैं, मुझे सभी अपने लोग आज यहां पर लेकर आए, और अच्छा भी लगता है, क्योंकि जो डेवलब सिटी हैं, वहां पर घूमना, वहां के वातावरणों को समझना, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है, और माहूल यहां का बड़ा सांथ है, सांथ मतलब यह है कि कानपूर जैसी जगह में इतनी सब सांथी के साथ चल रहा है, एक टाइम था कि मदब हमारे टाइम पे आज से 20-25 साल पहले, तो कभी सूचा भी नहीं था कि कानपूर इतना डेवलब कर जाएगा, इतना आगे बढ़ और यहां का बातावरान देखे तो बास को बहुत अच्छा लगा, तो आप देखते हैं, अब कल का है प्रोग्राम ब्रंदावन निकलने का, तो वहां के भी आपको दर्शन कराएंगे उहां, और इसके बाद भूमना खिरना हो गया, अब दंतब इस्थान पर जाएगा, अ पर प्रस्थान करेंगे और अगली वीडियो में फिर एक मैं विलोग के साथ नई जगहे की जानकारी देते हुए, तो कि कानपूर आये हैं तो कानपूर में बहुत से ऐसी चीज़े हैं जो बड़ी फेमस हैं जैसे यहां का जे के मंदिर, यहां का ठगू के लड़ू, है न माल रोड की कुलफी यह सब और मोती जीन तो यह सारी चीज़े भी आपको अगले ब्लॉक में दिखाएंगे और यार कुछो तो बहुत भेर सारी चीज़े हैं जिस साहर में को पहचाना जाता है यहां एक टाइम पे था आओदोगिग नगरी थी आओदोगिग नगरी थी लेकिन अब साहित अओदोगिग नगरी है जरूर लेकिन यहां उद्योगों की कमी होती गई और धीरे धीरे उद्योग जो है फेलोते गए और जो लाखो यह सहर एक टाइम पे बहुत परिवारों का पेड़ भरता था लेकिन अब भी इस सहर से जो रोजगार के इतलास में लोग आया करते थे आज उसी सहर के लोग यह कानपूर ऐसी जगह है उद्योग नगरी है यहां पर तो लोग हर स्टेट से कानपूर रोजगार की तलास में आते थे लेकिन अभी तो यहां के लोग मतलब कानपूर के लोग वो रोजगार की तलास में खुद जाने लगे मतलब यह तो और यही कारण है कि जब यहां के लोग बाहर निकले तो उनको तरक्की मिलना सुरू हुई डेवलप कर गए और आज यहां के पबलिक हो यहां की जन्ता यहां की दोब यह वास्तों में बहुत बदले बदले नजर आते हैं कहने का मतलब कानपूर स्मार्ट सिटी कि वास्तों में अगर बना है तो यहां के लोग भी बहुत स्मार्ट हो चुकी हैं बहुत समझदार क्योंकि मैंने यह देखा पहले कानपूर में बड़ा अनुसासन इतना ज्यादा नहीं था अभी हर व्यक्ति साफसपाई पे जहर देता है हर व्यक्ति रूल रेगुलेशन करता है तो यह सारी सीचे बहुत अच्छा लगा और कानपूर की यह साम आज की और आज का विलोग आप सब लोगों ने समय देकर देखा ऐसे ही देखते रहिए और तीर स्यात्राओं की तो जानकारियां देंगे देते ही देते रहते हैं आज के इस विलोग को भी सपोर्ट करिए और ताकि एक हिम्मत बढ़े मैं कभी विलोग नहीं बनाता वेकिन कभी कभी इच्छा हो जाती आप सब लोगों से के बल जोतिस पर ही नहीं चर्चा बल्कि और चीजों पर भी चल्चा करें कभी कभी मन होता है तो अब तक के लिए इतना ही अगली वीडियो में फिर झाल थे झाल